जैसा कि आप थंबनेल को देख करके जान चुके हैं कि मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं कि जो राज्य शिक्षा केंद्र मध्य प्रदेश भोपाल से एक नया आदेश शासकीय शालाओं में कक्षा एक से आठ में अर्धवार्षिक मूल्यांकन यानी कि Pratibha parv व वार्षिक मूल्यांकन वर्ष 2020-21 के संबंध में आदेश जारी कर दिया गया, तो इसके बारे में कंप्लीट जानकारी दूंगा। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बगल में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन सेलेक्ट करके रखें, ताकि जितनी भी वीडियो मैं अपने चैनल पर अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। ये है आदेश जो कि राज्य शिक्षा केंद्र भोपाल से जारी किया गया है 18 दिसंबर 2020 को। समय सीमा महत्वपूर्ण यहाँ पर ध्यान रखने के लिए बोला गया है। प्रति यहाँ पर कलेक्टर समस्त जिले मध्य प्रदेश, विषय शासकीय शालाओं में कक्षा एक से आठ में अर्धवार्षिक मूल्यांकन, Pratibha parv व वार्षिक मूल्यांकन वर्ष 2020-21 विषयक संदर्भ यहाँ पर दिया हुआ है। राज्य शिक्षा केंद्र का पत्र क्रमांक चौंसठ उनचास दिनांक बीस दस दो हज़ार बीस। आगे यहाँ पर दिया गया है कि शिक्षा सत्र 2020-21 हेतु शासकीय शालाओं में अर्धवार्षिक मूल्यांकन, Pratibha parv एवं वार्षिक मूल्यांकन संबंधी प्रशासकीय निर्देश निम्नानुसार जारी किए जाते हैं। शासकीय शालाओं में कक्षा एक से आठ में अर्धवार्षिक व वार्षिक मूल्यांकन वर्ष 2020-21 संपादित करने हेतु प्रशासकीय निर्देश। शिक्षा सत्र 2020-21 में प्रदेश में कोविड 19 वायरस की परिस्थितियों में सीखने सिखाने की प्रक्रियाएं नवीन विधा स्वरूप में यथा रेडियो लेसन, हमारा घर हमारा विद्यालय, डिजी ऐप माध्यम से भेजी गई अधिगम सामग्री आदि माध्यमों से आयोजित की गई है। मूल्यांकन का स्वरूप अर्धवार्षिक मूल्यांकन, Pratibha parv व वार्षिक मूल्यांकन आकलन वर्कशीट आधारित होम बेस्ड असाइनमेंट के रूप में किया जाएगा। आगे यहाँ पर दिया है बच्चे को एक वर्कशीट पर कार्य पूर्ण कर जमा करने हेतु 10 से 15 दिवस का समय दिया जाए। कक्षा एक दो के बच्चों हेतु शालाओं को उपलब्ध कराई जा रही अभ्यास पुस्तिका के अंत में संलग्न आकलन वर्कशीट विषय हिंदी, अंग्रेजी, गणित के आधार पर मूल्यांकन किया जाएगा। नीचे यहाँ पर दिया हुआ है कक्षा तीन से आठ में आकलन वर्कशीट का स्वरूप। तो वर्कशीट में विषय आधारित, कौशल आधारित प्रश्न खंड एवं प्रोजेक्ट वर्क खंड ब शामिल रहेंगे। खंड में पाँच से छह प्रश्न एवं खंड ब में एक एक प्रश्न होगा। वर्कशीट में ही प्रश्नों के उत्तर व प्रोजेक्ट वर्क लिखने हेतु स्थान दिया रहेगा। वर्कशीट में प्रश्न प्रोजेक्ट के नीचे दिए स्थान में ही विद्यार्थी द्वारा उत्तर घर पर रहकर लिखे जाएंगे। वर्कशीट में साठ प्रतिशत लिखित एवं चालीस प्रतिशत प्रोजेक्ट कार्य हेतु अधिभार निर्धारित रहेगा। प्रोजेक्ट वर्क अंतर्गत इस प्रकार के प्रश्न रखे गए हैं जिसमें बच्चे जानकारी अवलोकन के आधार पर पता लगाएंगे, विश्लेषण करेंगे, निष्कर्ष निकालेंगे।
और अपनी टिप्पणी लिखेंगे। प्रोजेक्ट वर्क से आशय यह नहीं है कि बच्चे से कोई मॉडल बनवाया जाए। ये प्रोजेक्ट ऐसे होंगे जो कि पूर्णतः घर में उपलब्ध रोजमर्रा की सामग्री के आधार पर या घर के सदस्यों से जानकारी एकत्र कर पूर्ण किए जा सकेंगे। नीचे है वर्कशीट को बच्चे द्वारा पूर्ण करने की प्रक्रिया एवं शिक्षकों द्वारा मॉनिटरिंग की प्रक्रिया यहाँ पर बताई गई है। इसको आप वीडियो को पॉज करके देख सकते हैं। आगे यहाँ पर है कक्षा एक से आठ में अर्धवार्षिक व वार्षिक मूल्यांकन की संरचना क्या रहेगी। अर्धवार्षिक मूल्यांकन प्रतिभा पर्व जनवरी 20 से 30 जनवरी 2021, 20 अंक प्रति विषय का रहेगा। एक वर्कशीट जनवरी माह में जमा करना होगा। वार्षिक मूल्यांकन फरवरी 15 से 28 फरवरी 2021, 50 अंक प्रति विषय रहेगा। दो वर्कशीट फरवरी व मार्च में जमा करना होगा। मार्च 10 से 20 यानी कि 10 मार्च से 20 मार्च 2021 तक। परीक्षा फल का निर्धारण, कक्षोन्नति व प्रगति पत्रक में ग्रेड भरना, इसके बारे में यहाँ पर बताया गया है। आप वीडियो को पॉज करके देख सकते हैं। वर्कशीट व अन्य मूल्यांकन सामग्री का मुद्रण के बारे में यहाँ बताया गया है, तो आप इसको भी देख सकते हैं। नीचे यहाँ पर दिया गया है वर्कशीट की विभिन्न स्तर पर उपलब्धता व जमा करना। वर्कशीट मुद्रण हेतु वर्कशीट की सॉफ्ट कॉपी पीडीएफ फाइल में संलग्न सूची अनुसार राज्य स्तर से जिलों को डीपीसी कार्यालय के प्रोग्रामर के ईमेल पर दिसंबर माह के अंत तक उपलब्ध कराई जाएगी। और भी इसको आप पढ़ सकते हैं। कक्षा शिक्षक द्वारा अपनी कक्षा के प्रत्येक बच्चे को नियत माहवार विषयवार मुद्रित वर्कशीट की हार्ड कॉपी शाला स्तर से प्रदाय की जाएगी। वर्कशीट पूर्ण कर बच्चे द्वारा अपने कक्षा शिक्षक के पास जमा कराया जाएगा। नीचे यहाँ पर दिया गया है कक्षोन्नति व प्रगति पत्रक का वितरण कैसे वितरण किया जाएगा, इसको आप देख लीजिए। एजुकेशन पोर्टल पर प्रतिभा पर्व एवं वार्षिक परिणाम की डाटा एंट्री कराना। प्रतिवर्ष अनुसार प्रतिभा पर्व व वार्षिक परिणाम पोर्टल मॉड्यूल पर शालावार, कक्षावार, विषयवार, ग्रेडवार विद्यार्थी संख्या की प्रविष्टि बीआरसी स्तर से कराई जाएगी। कोविड संक्रमण सुरक्षा मापदंडों का पालन सुनिश्चित किया जाए। और इसके नीचे यहाँ पर दिया गया है अर्धवार्षिक मूल्यांकन प्रतिभा पर्व एवं वार्षिक मूल्यांकन वर्ष 2020-21 गतिविधि कैलेंडर, यानी कि कौन सा गतिविधि का समय सीमा क्या रहेगी, किसकी जिम्मेदारी रहेगी, यहाँ पर आप वीडियो को पॉज करके देख सकते हैं। नीचे यहाँ पर दिया हुआ है राज्य स्तर से डीपीसी को उपलब्ध कराई जाने वाली वर्कशीट की सूची जिनका जिले स्तर से मुद्रण कराया जाना है। तो यहाँ पर मुख्य विषय दिया हुआ है हिंदी माध्यम का, जैसे कक्षा तीन से आठ के लिए हिंदी विशिष्ट तीन पेपर होगा। कुल कक्षाएँ छः हैं, इनमें कुल वर्कशीट संख्या अठारह है। अंग्रेजी सामान्य का तीन से आठ के लिए तीन वर्कशीट होगा जनवरी फरवरी मार्च के लिए, और छह कक्षाएं हैं, कुल अठारह वर्कशीट की संख्या हो जाएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस विषय की कितनी वर्कशीट रहेगी, इसके बारे में कंप्लीट जानकारी यहाँ पर ले सकते हैं। तो ये था जो कि राज्य शिक्षा केंद्र से प्रतिभा पर्व यानी कि अर्धवार्षिक परीक्षा व वार्षिक मूल्यांकन के संबंध में नया आदेश जारी कर दिया गया है। इसके बारे में मैं कंप्लीट जानकारी दे दिया हूं। अगर आपके मन में कोई भी कंफ्यूजन है या इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी प्रश्न है तो आप नीचे comment के थ्रू पूछ सकते हैं। I hope कि ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन सेलेक्ट करके रखें ताकि जितने भी वीडियो मैं अपने चैनल पर अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। Thanks for watching this video.